Welcome back friends, इस वीडियो में पढ़ेंगे class 9 science ncert का chapter 10 gravitation. ये हमारा पार्ट 3 है। आज हम पार्ट 3 में पढ़ेंगे 10.3 मास, 10.1 और 10.2 हम पिछले पार्ट में कवर कर चुके हैं। 10.3 मास वेट और 10.4.1 weight of an object on the moon, ये तीनों चीज़ें हम पार्ट 3 में पढ़ेंगे। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि इसके अंदर हम सीखेंगे कि अगर कोई ऑब्जेक्ट मून के ऊपर है तो उसका कितना वेट होगा, है ना। मून के ऊपर हम किसी भी ऑब्जेक्ट का वेट किस तरीके से फाइंड कर सकते हैं। तो पहले पढ़ते हैं कि मास क्या होता है। We have learned in the previous chapter that the mass of an object is in the measure of its inertia. हमने चैप्टर नंबर 9 में पढ़ा था कि किसी भी ऑब्जेक्ट का जो मास है हम उसको कैसे मेजर करते हैं, उसके इनर्शिया से मेजर करते हैं। We have also learned that the greater the mass the greater the inertia. हमने ये भी चीज़ पढ़ी थी कि जैसे जैसे मास बढ़ेगा किसी भी ऑब्जेक्ट का उसी हिसाब से उसका इनर्शिया भी बढ़ता रहेगा। It remain the same whether the object is on the earth, the moon और even in the outer space. तो किसी भी ऑब्जेक्ट का जो मास होता है ना, चाहे वो अर्थ पे हो, चाहे वो मून पे हो, चाहे फिर वो कहीं पे भी हो, कोई भी आउटर स्पेस पे हो, हमेशा सेम रहेगा। चाहे कोई भी ऑब्जेक्ट हो, उसका कितना भी मास हो, है ना, वो हमेशा सेम रहता है, चाहे वो कहीं पे भी हो, चाहे वो अर्थ पर हो, चाहे वो मून पर हो, है ना, कहीं पर भी। Thus the mass of an object is constant. इसलिए हम कह सकते हैं जो ऑब्जेक्ट का जो मास होता है वो कैसा होता है, कांस्टेंट होता है एंड डज नॉट चेंज, और चेंज नहीं होता प्लेस टू प्लेस, मतलब कहीं भी जाएगा तो वो चेंज नहीं होगा। आप समझते हैं कि वेट क्या होता है। We know that the earth attract every object with a certain force and this force depend on the mass m. हम जानो, हम जानते हैं कि जो अर्थ है वो अपनी तरफ सभी के सभी ऑब्जेक्ट को अट्रैक्ट करता है एक सर्टेन एक फोर्स के साथ। This force depend on the mass, और ये फोर्स पर डिपेंड होती है, ये फोर्स उस वाले ऑब्जेक्ट के मास के ऊपर डिपेंड होती है of the object and acceleration to the gravity. और उस वाले ऑब्जेक्ट के अंदर जब अर्थ जो है अपनी तरफ किसी ऑब्जेक्ट को अट्रैक्ट करेगा तो उस वाले ऑब्जेक्ट का मास एक तो आएगा और मास के साथ साथ उस वाले ऑब्जेक्ट में एक्सीलरेशन आ जाएगा। इसलिए the weight of an object is the force with which it is the attract toward the earth. इसलिए जो ऑब्जेक्ट का वेट होता है ना, हम उसको फोर्स भी कह सकते हैं। मतलब अगर अर्थ किसी चीज को अट्रैक्ट करेगा तो जिस फोर्स के साथ ऑब्जेक्ट को अर्थ अट्रैक्ट कर रहा है अपनी तरफ, उस वाली चीज को हम कहेंगे वेट। वी नो डैट, हम जानते हैं कि फोर्स क्या होता है, फोर्स क्या होता है, मास मल्टीप्लाई बाय एक्सीलरेशन, है ना। अब जब कोई अर्थ किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर फोर्स लगाएगा तो एक तो उसका मास डिपेंड करेगा और उस वाले ऑब्जेक्ट के अंदर एक्सीलरेशन आ जाएगा। इसलिए हमने यहाँ पे एक्सीलरेशन को डिनोट किससे किया था, जी से डिनोट किया था। ऊपर हमने पार्ट में पढ़ा था कि हम एक्सीलरेशन को किससे डिनोट करेंगे, जी से। इसलिए हमने force is equal to mass multiply acceleration को हम किस तरीके से लिख सकते हैं, force is equal to mass multiply by G.
The force of attraction of the earth on an object is known as the weight of the object. अब जो अर्थ किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगा रहा है, मतलब उसे अट्रैक्ट कर रहा है एक फोर्स के साथ, हमने उसको क्या कहा, हमने उस वाली फोर्स को वेट कह दिया। तो हम यहाँ पे फोर्स की जगह क्या लिख सकते हैं, वेट लिख सकते हैं। It is denoted by W, तो हम फोर्स को डब्ल्यू से डिनोट करेंगे। Substituting the same in equation 10.14। अब जो ये इक्वेशन 10.14 है इसके अंदर क्या करेंगे, सब्स्टिट्यूटिंग करेंगे। फोर्स की जगह weight M multiply by G. As the weight of an object is the force with which it earth attract toward the earth. अब जो ऑब्जेक्ट है, ठीक है, object is the force with which it attract toward the earth. अब जिस फोर्स के साथ अर्थ की तरफ कोई ऑब्जेक्ट अट्रैक्ट हो रहा है उसको हम कहेंगे उसका weight. The SI unit of weight, और एसआई यूनिट वेट की एसआई यूनिट क्या होएगी, जो एसआई यूनिट फोर्स की थी वही एसआई यूनिट होगी वेट की। फोर्स की एसआई यूनिट क्या थी, न्यूटन, हमने पढ़ा था, तो वेट की भी एसआई यूनिट क्या होएगी, newton. The weight is a force acting vertically downwards, it has both magnitude and direction. अब देखो, अब जो वेट है, वेट क्या है, फोर्स है। अब जो फोर्स है वो नीचे की तरफ लग रही है, वर्टिकली डाउनवर्ड लग रही है, तो फोर्स के पास क्या है, मैग्नीट्यूड भी है और डायरेक्शन भी है। मतलब नीचे की तरफ जा रहा है तो एक डायरेक्शन भी है, उसका मैग्नीट्यूड भी है, उसका वो वेरीज होता रहता है, है ना। तो वेट के पास भी क्या है, मैग्नीट्यूड भी और डायरेक्शन भी है, है ना। फोर्स के पास जो जो है उसको ही हम कहेंगे कि वो, वो चीज़ें वेट के पास भी है। We have learned that the value of G is constant at a given place. हमने पढ़ा था जो G की वैल्यू होती है वो कांस्टेंट होती है। Therefore at a given place the weight of an object is directly proportional. इसलिए हम कह सकते हैं जो वेट है, जो वेट है वो यहाँ पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, मास के, है ना। से m of the object that is weight, weight किसके हो जाएगा प्रोपोर्शनल डायरेक्टली मास के, है ना। हमने वेट को डब्ल्यू से डिनोट किया और मास को एम से। It is due to this reason that at a given place we can use the weight of an object as a measure of its mass. The mass of an object remain the same. अब किसी भी ऑब्जेक्ट का जो मास है, हमने ये ऊपर पढ़ा कि किसी भी ऑब्जेक्ट का जो मास है वो हर जगह सेम रहता है, remain the same everywhere that is on the earth, चाहे वो अर्थ पर हो, चाहे वो प्लैनेट्स पर हो, चाहे वो फिर किसी भी लोकेशन में हो, ठीक है, हमेशा किसी भी ऑब्जेक्ट का जो मास है वो बिल्कुल सेम रहता है। तो हमने यहाँ पे क्या सीखा, हमने मास में पढ़ा कि सभी ऑब्जेक्ट का मास सेम होता है हर प्लेस पर। वेट में हमने क्या पढ़ा, हमने वेट में ये चीज़ देखी कि जो वेट है वही फोर्स है, मतलब जब अर्थ किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर अपनी एक फोर्स लगाएगा तो उसको ही हम कहेंगे वेट। इसलिए हमारे यहाँ पे क्या फॉर्मूला बनता है, क्या मेथड होएगा, W is equal to M multiply by G, है ना। As the weight of an, अब यहाँ पे देखो W क्या है, फोर्स है, और G क्या है, एक्सीलरेशन है। एक्सीलरेशन को हमने डिनोट किया G से और फोर्स को हमने डिनोट किया W से। उसके बाद यहाँ पे जो वेट है मतलब फोर्स है, फोर्स का ऐसा यूनिट क्या है, न्यूटन, तो वेट के ऐसा यूनिट क्या होएगी, न्यूटन, ठीक है। अब यहाँ पढ़ते हैं 10.4.1 weight of an object on the moon. Moon के ऊपर किस ऑब्जेक्ट का क्या वेट होता है उसको हम किस तरीके से फाइंड कर सकते हैं।
We have learned that the weight of an object on the earth is the force with which the earth attract the object. अब हमने यहाँ पे ऊपर क्या चीज़ पढ़ी कि जो अर्थ है, मतलब जो धरती है, वो जिस ऑब्जेक्ट को एक फोर्स के साथ अट्रैक्ट करी होगी, तो जिस फोर्स के साथ अर्थ को जि, जिस फोर्स के साथ ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ खींच रही होगी वो वाली ऑब्जेक्ट, अगर मान लो वो यहाँ पे 78, ठीक है, इस फोर्स के साथ वो यहाँ पे उस वाले ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ खींच रही है, तो उस वाले ऑब्जेक्ट का वेट भी क्या होगा, 78 केजी उसका वेट होगा, है ना। तो हमें हमेशा ये चीज़ याद रखनी है कि अगर अर्थ किसी ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगी तो वही उसका क्या होगा, वेट होगा। इन द सेम वे, इसी तरीके से the weight of an object on the moon, moon के ऊपर ऑब्जेक्ट का जो वेट होता है ना, वो किसके सेम होता है, is the force with which the moon attract the object. देखो जैसे अर्थ ने जब किसी ऑब्जेक्ट को अट्रैक्ट किया तो जिस फोर्स के साथ जितनी उसने फोर्स लगाई उतना ही उस वाले ऑब्जेक्ट का वेट है। इसी तरीके से जब मून किसी ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा तो जिस फोर्स के साथ मून ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है वो वाला ही जो जिस फोर्स के साथ जितनी भी वो फोर्स के साथ अट्रैक्ट करेगा उतनी ही फोर्स उस वाले ऑब्जेक्ट का क्या होगा, वहां पे वेट होगा। The mass of the moon is less than that of the earth. अब जो मून का मास है वो अर्थ के मास से कम होता है, हमें ये चीज पता है। To this the moon exert lesser force of attraction object. इसकी वजह से क्या होता है, जो मून है ना वो यहाँ पे कम फोर्स लगाता है ऑब्जेक्ट के ऊपर अपनी तरफ अट्रैक्ट करने में। The mass of an object be M. अब जो ऑब्जेक्ट का मास है हमने उसे लेट करा M, let its weight of the moon be M, और जो मून का वेट है उसे हमने करा डब्ल्यू एम, ठीक है। Let the mass of the moon, और जो मून का मास है मतलब ऑब्जेक्ट का मास को हमने लिया एम, मून के वेट को और मून के मास को, मून के वेट को लेंगे डब्ल्यू एम और मून के मास को लेंगे M M, and radius be R M, और रेडियस क्या हो जाएगी मून की R M. By applying the universal law of gravitation, the weight of the object on the moon will be. अगर हम यहाँ पे यूनिवर्सल लॉ लगाते हैं जो Gravitation का है, मतलब जो पूरे यूनिवर्स में Gravitation का जो लॉ यूज होता है उसके हिसाब से जो मेथड है वो क्या है, W M is equal to G M M, मतलब mass of the moon multiply mass, किसका मास, ऑब्जेक्ट का मास अपॉन रेडियस, रेडियस मतलब distance. Let the weight of the same object. इस तरीके से यहाँ पे मून का हो गया। अब अर्थ का क्या है, अर्थ का क्या हो जाएगा, अर्थ का जो वेट है वो हो जाएगा डब्ल्यू ई, अर्थ का जो मास है वो हो जाएगा एम, और रेडियस क्या हो जाएगी अर्थ की आर। अब यहाँ पे टेबल 10.1 में आपको ये याद कर लेनी है। देखो यहाँ पे जो अर्थ का जो मास होता है ना केजी में वो होता है 5.98 मल्टीप्लाई टेन पावर 24, और जो मून का मास है वो होता है ये, है ना। इसको हमें याद करना है, इसकी मदद से ही हम यहाँ पे कोई भी न्यूमेरिकल या फिर कोई भी एग्जाम्पल सॉल्व कर पाएंगे। उसके बाद from equation 10.9 and 10.15 we have, अब यहाँ पे ये है अर्थ का और ऊपर हमने देखा मून का। Substituting the value from table 10.1, अब जो टेबल 10.1 है इसके अंदर से आप यहाँ पे सब्स्टिट्यूटिंग कर दोगे फॉर्मूले के अंदर देखो ये वाला मेथड है ना, इसके अंदर सब्स्टिट्यूटिंग करेंगे। सब्स्टिट्यूटिंग करने के बाद क्या होगा, ये मास है ना और ये भी मास है मून का, तो मून का मास कितना हो जाएगा 7.36 मल्टीप्लाई टेन पावर 22, है ना। वही चीज उन्होंने यहाँ पे लिख ली, देखो ये यहाँ पे लिख लिया, मास एज इट इज आ गया और यहाँ पे आ गया रेडियस, ये यहाँ पे आ गया डब्ल्यू एम। तो ये हो जाएगा हमारा मून का वेट और ये हो जाएगा हमारा अर्थ का वेट। डिवाइडिंग इक्वेशन, अब इन दोनों को डिवाइड कर देंगे तो हमें पता, तो यहाँ पे हमारी एक वैल्यू निकल के आएगी। क्या वैल्यू निकल के आएगी, वन अपॉन सिक्स। अब वन अपॉन सिक्स से आप किसी भी ऑब्जेक्ट का वेट निकाल सकते हो कि उस वाले ऑब्जेक्ट का कितना वेट होगा मून के ऊपर। किस तरीके से निकाल सकते हो, देखो अब मून के ऊपर किसी भी ऑब्जेक्ट का वेट निकालना है तो हम क्या करेंगे, उसे वन अपॉन सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे। इस तरीके से लिखेंगे weight of the object on the moon is equal to one upon six multiply weight of the earth. ठीक है, अर्थ के ऊपर ही ऑब्जेक्ट का वेट निकालना है, है ना, मून के ऊपर उसका कितना वेट होगा, तो हम उसे किस तरीके से निकालेंगे, हम उसे वन अपॉन सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे। पहले आपको ये लिखना है एज इट इज फॉर्मूला, ठीक है, इस तरीके से आप यहाँ पे लिख लोगे। उसके बाद मान लो किसी ऑब्जेक्ट का वेट ट्वेंटी फाइव के जी है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे one upon six multiply by twenty five. अब यहाँ पे जो भी आंसर आएगा, ठीक है, वो किसका वेट होगा, वो साले ऑब्जेक्ट का वेट होगा, किसके ऊपर, मून के ऊपर। मतलब अगर आप किसी भी ऑब्जेक्ट के वेट को वन अपॉन सिक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि उसका वेट मून के ऊपर कितना होगा, ठीक है। और वन अपॉन सिक्स फाइंड करना भी आना चाहिए। हमने वन अपॉन सिक्स कैसे फाइंड करा, पहले आपको याद रखना है कि हमने ऑब्जेक्ट का जो मास है उसे लिया M, weight on the moon क्या है डब्ल्यू एम, और मून का जो मास है वो कितना लिया हमने एम एम, ठीक है, रेडियस हो जाएगी आर एम। उसके बाद यहाँ पे Universal law of Gravitation का मेथड है, इसमें आप सब्स्टिट्यूटिंग करोगे तो यहाँ पे क्या निकल के आ जाएगा, और ये है यहाँ पे अर्थ का, ठीक है, वो है मून का और ये है अर्थ का। यहाँ पे मान निकल के आ जाएगा क्या, यहाँ पे आ जाएगा, ये हो जाएगा मून का वेट और ये हो जाएगा अर्थ का वेट। इनको डिवाइड करने के बाद, ठीक है, ये कैसे निकल के आए, ये यूनिवर्सल लॉ, जब हमने यूनिवर्सल लॉ वाले मेथड लगाए तो हमारा यहाँ पे वेट निकल के आ गया। वेट को जब हमने डिवाइड किया तो निकल के आ गया वन अपॉन सिक्स। फिर हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, weight of the object on the moon is equal to one upon six multiply its weight on the earth. या पहले इसको भी लिख सकते हो कैसे, weight of the object on the moon upon weight of the object on the earth is equal to one upon six. अब जो यहाँ पे ये नीचे वाला है अर्थ का जो वेट है वो इस साइड जाएगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, मल्टीप्लाई में आ जाएगा इस तरीके से, और वन अपॉन सिक्स मल्टीप्लाई जो भी इस वाले ऑब्जेक्ट का वेट होगा वो आप यहाँ पे लिखोगे और यहाँ पे हमारा आंसर निकल के आ जाएगा। अब यहाँ पे एक न्यूमेरिकल है। अब एग्जाम्पल 10.4 में क्या करना है, हमें यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट का मास दे रखा है टेन के जी। अब टेन के जी में बताना है कि इस वाले ऑब्जेक्ट का कितना वेट होगा अर्थ के ऊपर, ठीक है। मास तो सेम ही रहेगा टेन के जी, मास तो किसी भी ऑब्जेक्ट का कभी भी नहीं बदलता। तो हम क्या करेंगे, weight is equal to mass multiply by G, मतलब force is equal to mass multiply by acceleration होता है ना, फोर्स हो जाएगा वेट और एक्सेलरेशन हो जाएगा जी। यहाँ पे क्या आ जाएगा, टेन के जी मल्टीप्लाई nine point eight M S minus two और नाइनटी एट न्यूटन, ठीक है। याद रखना एस आई यूनिट होती है न्यूटन।
बहुत इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है, ये आपका एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब एग्जाम्पल 10.5 है, इसके अंदर में क्या करना है, an object weight 10 newton when measured on the surface of the earth. जब हमने किसी ऑब्जेक्ट का वेट अर्थ के सरफेस के ऊपर मेजर किया तो निकल के आया क्या, 10 newton. What would be its weight when measure on the surface of the moon. जब हम उसका वेट moon के सरफेस के ऊपर मेजर करेंगे तो कितना निकल के आएगा। तो क्या करेंगे, अपना मेथड यूज करेंगे। मेथड क्या है हमारा, weight of the object on the moon is equal to one upon six multiply weight on the earth. क्या हो जाएगा, वन अपॉन सिक्स मल्टीप्लाई, ठीक है, क्या है, 10 न्यूटन है, तो 10 से मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ पे क्या आ जाएगा, 1.67 newton. The weight of the object on the surface of the moon will be 1.67 newton. तो क्या हो जाएगा, moon के सरफेस के ऊपर किस ऑब्जेक्ट, क्या हो जाएगा इस वाले ऑब्जेक्ट का वेट 1.67 न्यूटन। ऐसे ही आपसे कोई भी ऑब्जेक्ट का वेट देंगे और आपको बताना होगा कि moon के ऊपर क्या होगा, या फिर इस तरीके से भी दे सकते हैं कि आपको यहाँ पे कोई वेट किसी ऑब्जेक्ट का मास दे दिया और पूछा कि अर्थ के ऊपर उस वाले मा-, उस वाले ऑब्जेक्ट का वेट क्या होगा। तो हम क्या करेंगे, weight is equal to M multiply by G यहाँ पे यूज करेंगे। और एग्जाम्पल में कुछ इस तरह का क्वेश्चन भी दे सकते हैं कि हम, इन्होंने हमें दे दिया कि अर्थ के सरफेस के ऊपर किसी ऑब्जेक्ट का वेट ये होगा और हमें बताना है कि moon के सरफेस के ऊपर उस वाले ऑब्जेक्ट का वेट क्या होगा। तो हम one upon six multiply by जो भी वेट है उसको करेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि moon के सरफेस के ऊपर उस वाले ऑब्जेक्ट का वेट क्या होगा, है ना। तो इस वीडियो बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना। 10.5 थ्रस्ट एंड प्रेशर हम करेंगे पार्ट 4 में। Thank you for watching.